अस्सलाम students, welcome to my channel Student Life. आज मैं आपके साथ पाक स्टडी थ्री ज़ीरो वन के ASSIGNMENT नंबर वन का सॉल्यूशन शेयर करूंगी। फॉल 2020 की आपकी ASSIGNMENT है 15 मार्क्स की और इसके टोटल मार्क्स के हैं 15 है और ड्यू डेट इसकी सेवन्थ ट्वेल्थ टू 2020 है। ऑब्जेक्टिव इसके क्या है कि आप इसमें कंसेप्चुअल नॉलेज और प्रैक्टिकल एप्लीकेशन देखेंगे सब्जेक्ट की। उसके बाद इंस्ट्रक्शन आपके साथ शेयर की गई है कि लेट ASSIGNMENT आपकी एक्सेप्टेबल नहीं होगी और करप्ट ASSIGNMENT भी एक्सेप्टेबल नहीं होगी। प्लेजरिज्म या कॉपी पेस्ट का इशू हुआ तो आपको ज़ीरो मार्क्स दिए जाएंगे और ASSIGNMENT आपकी ईमेल के थ्रू एक्सेप्टेबल नहीं है। उसके बाद फॉन्ट कलर प्रेफरेबली ब्लैक है और फॉन्ट साइज 12 है, टाइम्स न्यू रोमन स्टाइल है। उसके बाद क्वेश्चन क्या, how did Sir Syed Ahmad Khan manage to create cordial relation between the Muslim and the British. आपने फाइव पॉइंट्स इसके देने हैं, यानी फाइव पॉइंट में इसको जस्टिफाई करना है कि सर सैयद अहमद ख़ान ने मुस्लिम और ब्रिटिश के दरमियान रिलेशनशिप बिल्डअप करने के लिए क्या-क्या काम किए या क्या इकदाम किए। तो ये मैंने आपके साथ यहाँ पे फाइव पॉइंट्स शेयर किए हैं कि उन्होंने एक दूसरे के दरमियान जो गैर एतमादी की फ़ज़ा थी उसको ख़त्म किया और लोगों, मुसलमानों को उन्होंने इस चीज़ की तरफ कन्विंस किया कि वो कैसे एजुकेशनल तौर पे अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, ब्रिटिश सोसाइटी के प्रिंसिपल्स जो हैं उनको कैसे फॉलो कर सकते हैं। उन्होंने मुसलमानों की रिस्पेक्ट ब्रिटिश के जो भी लोग थे उन या अदारे थे उनमें पैदा करने की कोशिश की, पॉलिटिकली उन मुसलमानों को स्ट्रॉन्ग बनाने की कोशिश की और बुक्स बहुत सारी उन्होंने लिखी मूवमेंट्स के ऊपर, मतलब उसमें ये डिस्कस किया कि, कि मुसलमानों के क्या हकूक़ हैं या वो कैसे रिस्पॉन्सिबल हैं अपने राइट के लिए। उसके बाद उन्होंने एक और बुक लिखी और उसमें भी उन्होंने कॉर्डिनल रिलेशनशिप जो है वो बिल्डअप करने की कोशिश की दोनों कम्युनिटीज़ में। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका टेन मार्क्स का था और जो नेक्स्ट है ये फाइव मार्क्स का है। अब इसमें क्या है कि मुस्लिम ऑफ सब कॉन्टिनेंट जो थे, बरे सगीर के मुस्लिम थे, उन्होंने जो मूवमेंट स्टार्ट की थी उर्दू की, वो क्यों स्टार्ट की थी एटीन सेंचुरी में। आपने इसके आंसर्स देने, इसके भी फाइव पॉइंट आपने लिखने हैं। तो उर्दू को उन्होंने as a symbol language, cultural language introduce करवाने के लिए ये सब किया। पॉलिटिकल कॉज बनी उर्दू। उसके बाद जो उर्दू थी वो पॉलिटिकल आइडेंटिफिकेशन के तौर पे भी यूज़ की गई और आल इंडिया मुस्लिम लीग जो और जमा जमात इस्लामी थी उन्होंने भी उर्दू को एक एज अ सोसाइटी लैंग्वेज लिया। उसके बाद उर्दू को जो है बाय लॉ भी इन्फोर्स करवाने की कोशिश की गई, ठीक है, इन्फोर्समेंट की गई उर्दू की। मेजॉरिटी जो पॉपुलेशन थी इंडिया की वो भी उर्दू को सपोर्ट करती थी। तो ये जो चीज़ें थी तो ये पॉइंट इसमें ऐड होंगे। अगर आपको इसमें कोई और पॉइंट मिल रहे हैं तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। और ASSIGNMENT को कॉपी पेस्ट बिल्कुल नहीं कीजिएगा, ASSIGNMENT को आपने अपनी वर्डिंग में इसको कन्वर्ट करना है। अगर आपको सिनोनम्स मिल रहे हैं तो वो सिनोनम्स आप इसमें चेंज कर सकते हैं, वर्डिंग चेंज कर सकते हैं, सेंटेंसेस चेंज कर सकते हैं। आपको और पॉइंट कहीं से मिल रहे हैं तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। आपकी जो 301 की बुक है उसमें भी थ्री थर्ड और फोर्थ लेक्चर जो है उसमें भी आपको कोई पॉइंट्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से भी ऑल्टरनेट पॉइंट्स आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो उसके अलावा आप दोनों क्वेश्चन को सेम आपने कॉपी पेस्ट नहीं करना, आप प्लीज़ इसमें चेंजिंग ज़रूर करके सबमिट करवाएं और सेंस क्लियर करें पहले क्वेश्चन की, आपको समझ आ रही है उसके मुताबिक देखें कि आंसर आपको करेक्ट लग रहा है, फिर आप इसको सबमिट करवाएं। आंसर को एक दफ़ा खुद से ज़रूर पढ़ के उसको क्लियर कर लिया करें, उसको कंफर्म कर लिया करें कि आंसर ठीक है, उसके बाद इस पर वर्क किया करें और एज it is submit ना करवाया करें। उसके अलावा मेरा व्हाट्सएप का ग्रुप है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और शेयर भी किया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को फ़ायदा हो सके। और मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel Student Life। आज मैं आपके साथ पाक स्टडी 301 के ASSIGNMENT नंबर 1 का सॉल्यूशन शेयर करूंगी। फॉल 2020 की आपकी असाइनमेंट है 15 मार्क्स की और इसके टोटल मार्क्स के हैं 15 है और ड्यू डेट इसकी सेवन्थ।